प्लेनेरिया में आज हम चर्चा करेंगे संवेदी अंग और इसके आगे के जो भी टॉपिक है। सबसे पहले संवेदी अंग। <coughs> Dugesia एक स्वतंत्र जीवी प्राणी है जिसमें निम्न संवेदी अंग पाए जाते हैं। रसायन ग्राही पाए जाएंगे, कर्णक अंग पाए जाएंगे और नेत्रक पाए जाएंगे। रसायन ग्राही या कीमोरिसेप्टर ये सिर भाग पर स्थित होते हैं। रसायन ग्राही संवेदी कोशिकाएं पक्ष्माभी गर्तों एवं खांचों में उपस्थित होती है तथा ये कोशिकाएं रसायनों के प्रति संवेदी होती है। ये भोजन को खोजने एवं भोजन की ओर ले जाने में सहायता करती है। Dugesia के सिर के केंद्रीय भाग में स्थित रसायनग्राही भोजन ग्रहण करते समय अधिक सक्रिय हो जाते हैं, इसलिए इनको स्वादग्राही भी कहते हैं। कर्णक अंग। Dugesia में सिर के दोनों ओर एक एक सफेद रंग की खांच पाई जाती है जिनको कर्णक अंग कहते हैं। ये रसायनग्राही होते हैं तथा ये सूंघने में भोजन का स्वाद ज्ञात करने में सहायता करते हैं। उसके बाद में नेत्रक, जैसे कि आपको चित्र में भी दिखाई दे रहा, एक जोड़ी नेत्र सिर के पृष्ठ भाग में पाए जाते हैं। ये काले एवं गोलाकार होते हैं। प्रत्येक नेत्र का आकार प्याले के समान होता है। वर्णक कोशिकाओं की एक परत इन प्यालों को ऊपर से ढके रखती है। प्याले में कई द्विध्रुवीय संवेदी या तंत्रिका कोशिकाएं पाई जाती है जिनको प्रकाश संवेदी कोशिकाएं भी कहते हैं। इन नेत्रों में लेंस का अभाव होता है और रेटिना तक प्रकाश पहुंचने से पहले प्रकाश जो है वो तंत्रिका तंतुओं से गुजरता है। इस प्रकार के नेत्र बिंब बनाने में असमर्थ होते हैं। ये केवल प्रकाश एवं अंधेरे में थोड़ा अंतर कर पाते हैं। उसके बाद में है जनन तंत्र। Dugesia में अलैंगिक एवं लैंगिक जनन पाए जाते हैं। सबसे पहले चर्चा करेंगे अलैंगिक जनन। Dugesia में अलैंगिक जनन अनुप्रस्थ द्विविखंडन द्वारा होता है। इस प्रकार के जनन में ग्रसनी के पीछे एक संकीर्णन उत्पन्न होता है, कॉन्स्ट्रिक्शन उत्पन्न होता है, जो धीरे धीरे गहरा होता जाता है तथा अंत में Dugesia दो भागों में विभक्त हो जाता है। अगले भाग में पश्च भाग का पुनरुद्भवन हो जाता है और पिछले भाग में अग्रभाग का पुनरुद्भवन हो जाता है, रीजनरेशन हो जाता है और इस प्रकार से दो प्लेनेरिया बन जाते हैं, दो Dugesia बन जाते हैं। उसके बाद में लैंगिक जनन। Dugesia उभयलिंगी प्राणी है जिसमें अस्थायी जननांग पाए जाते हैं जो केवल प्रजनन काल में विकसित होते हैं। इसमें लैंगिक इसमें जो लैंगिक जनन है वो प्राय गर्मियों में होता है। नर जनन तंत्र। Dugesia का नर जनन तंत्र निम्न रचनाओं से मिलकर बनता है।
पहला बिंदु वृषण है, शुक्रवाहिकाएँ हैं, शुक्रवाहक है, सीरस या शिश्न। वृषण या टेस्टिस। प्लेनेरिया में वृषण अनेक छोटी छोटी गोलाकार रचनाओं से बना होता है। इस प्रकार के वृषण पुटक वृषण कहलाते हैं। ये वृषण शरीर के दाएँ एवं बाएँ सीमांतों पर स्थित होते हैं। शुक्रवाहिकाएँ या वासा एफेरेंशिया। प्रत्येक पुटक वृषण से एक सूक्ष्म शुक्रवाहिका निकलती है जो अपनी ओर के शुक्रवाहक में खुलती है। शुक्रवाहक या वासा डिफरेंस। प्लेनेरिया में एक जोड़ी शुक्रवाहिकाएँ होती है जो शरीर में दाएँ एवं बाएँ ओर पाई जाती है। इनमें वासा एफेरेंशिया खुलते हैं। इनका अंतिम सिरा फूल कर शुक्राशय पीछे की ओर पतला होकर शुक्रवाहिनी बनाता है। दोनों शुक्रवाहिनियाँ शरीर के बीच में जुड़कर एक मध्य वाहिनी भी बनाती है जो सीरस से गुजरती है। सीरस या शिश्न, यह एक पेशीय मैथुन अंग होता है जो दो भागों का बना होता है। प्रथम भाग पेशीय ग्रंथिल होता है जिसे शिश्न बल्ब कहते हैं। इसके चारों ओर प्रोस्टेट ग्रंथियां पाई जाती है। दूसरा भाग शिश्न पेपिला होता है जो जनन प्रकोष्ठ में खुलता है। मादा जनन तंत्र, यह निम्न रचनाओं से मिलकर बना होता है। अंडाशय, अंडवाहिनियां, योनि, गर्भाशय और पीतक वाहिनियां, पीतक ग्रंथि। अंडाशय प्लेनेरिया में एक जोड़ी अंडाशय पाए जाते हैं जो छोटे एवं गोलाकार होते हैं तथा नेत्रों के पीछे स्थित होते हैं। अंडवाहिनियां, प्रत्येक अंडाशय से पीछे की ओर एक पतली लंबी नलिका निकलती है जिसे अंडवाहिनी कहते हैं, ओविडक्ट कहते हैं। यह अंडों को अंडाशय से योनि तक पहुंचाने का कार्य करती है। उसके बाद में योनि, दोनों ओर की अंडवाहिनियां पिछले भाग पर एक दूसरे से मिलकर एक मध्यवर्ती रचना योनि बनाती है जो जनन कोष्ठ में खुलती है। गर्भाशय, गर्भाशय लंबा एवं मुग्धाकार होता है जो जनन परिकोष्ठ में खुलता है तथा यह मैथुन के दौरान शुक्राणु का संचय करता है। पीतक ग्रंथियां, प्रत्येक अंडवाहिनी के चारों ओर असंख्य पीतक ग्रंथियां पाई जाती है जो सभी अंडवाहिनियों में खुलती है, जो पीतक एवं कवच का स्रावण करती है। जनन प्रकोष्ठ के चारों ओर असंख्य सीमेंट ग्रंथियां भी पाई जाती है। उसके बाद मैथुन एवं निषेचन। Dugesia उभयलिंगी प्राणी होता है, प्राणी है, लेकिन इसमें परनिषेचन पाया जाता है। मैथुन के समय दो Dugesia अधर सतह पर जुड़ते हैं तथा ये एक दूसरे में शुक्राणु जो है वो शिश्न की सहायता से आदान प्रदान करते हैं। उसके पश्चात ये दोनों अलग हो जाते हैं। कुछ समय तक शुक्राणु गर्भाशय में संग्रहित रहते हैं। उसके बाद अंडवाहिनियों में प्रवेश करके उनके प्रारंभिक सिरों तक पहुँचते हैं, जहाँ पर अंडों का निषेचन होता है। अंडवाहिनियों से गुजरते हुए निषेचित अंडे अर्थात जायगोट के चारों ओर पीतक कोशिकाएँ एकत्रित हो जाती है। साथ ही जनन प्रकोष्ठ में अंड संपुट का भी निर्माण हो जाता है। लगभग दस जाइगोट एवं हजारों पीतक कोशिकाएँ एक कवच के द्वारा घिर जाती है तथा अंड संपुट बनता है। सीमेंट ग्रंथियों से अंड संपुट जलीय पौधों, पत्थर आदि की निचली सतह पर चिपक जाते हैं। उसके बाद में परिवर्धन। डुगेसिया में परिवर्धन प्रत्यक्ष प्रकार का होता है, अर्थात इसमें कोई लार्वा अवस्था नहीं बनती। इसमें विदलन सर्पिल एवं निर्धारित प्रकार का होता है। परिवर्धन दो या तीन सप्ताह में पूर्ण हो जाता है। इस दौरान पीतक कोशिकाएँ परिवर्धित भ्रूण को पोषण प्रदान करती है। प्रत्येक जाइगोट से एक शिशु डुगेसिया बनता है। परिवर्धन के पूरा होने पर अंड संपुट एक निश्चित रेखा पर फट जाता है तथा शिशु डुगेसिया बाहर निकल जाते हैं। इस समय इसमें जनन अंगों का अभाव होता है। उसके बाद में पुनरुद्भवन है, रीजनरेशन है। डुगेसिया में पुनरुद्भवन की बहुत अधिक क्षमता पाई जाती है। इसके शरीर में जगह जगह पर डीएनए युक्त अविभेदित कोशिकाएँ पाई जाती है, जिन्हें नियोब्लास्ट कोशिकाएँ कहते हैं, जो टोटीपोटेंट होती है, पूर्ण सक्षम होती है। डुगेसिया की कटे हुए भाग में नियोब्लास्ट कोशिकाएँ एक ब्लास्टेम अर्थात कलिका बनाती है, जिससे विभिन्न प्रकार के अंग बन जाते हैं तथा लुप्त हुए अंगों की क्षतिपूर्ति हो जाती है। यदि डुगेसिया के सिर को अनुदैर्ध्य रूप से दो या अधिक भागों में काट दिया जाए तो प्रत्येक भाग से नए सिर का निर्माण होता है, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं लास्ट में, जिससे अनेक सिर वाला दैत्य डुगेसिया बनता है। इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you.